स्वागत है आप सभी का अपने चैनल टी टेन स्टडी पर। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रकाश के परावर्तन के बारे में। इससे पहले मैंने प्रकाश के परावर्तन से संबंधित और भी पॉइंट्स डिस्कस करा हुआ है, उसका वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट मैंने क्रिएट कर दिया है, उसमें आप लोगों को सारा क्वेश्चन जो भी टॉपिक हैं वो आपको मिल जाएंगे। देखिए, अभी लॉकडाउन की वजह से क्या है, सारे इंस्टीट्यूशंस या स्कूल्स वगैरह सारे बंद हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का पढ़ाई हो सकता है दसवीं कक्षा का बाधित हो रहा होगा, तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने ये चैनल क्रिएट किया था ताकि पढ़ाई बाधित ना हो किसी का। ठीक है, तो आपके आसपास अगल बगल में अड़ोस पड़ोस में रिलेटिव में जितने भी स्टूडेंट्स होंगे दसवीं कक्षा का, उनके पास इस वीडियो का लिंक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि वो अपना पढ़ाई कंटिन्यू रख पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे गोलीय दर्पण के लिए किरण आरेख की बनावट। ठीक है, तो गोलीय दर्पण से किस तरीके से किरण आरेख बनते हैं, कहाँ पर वस्तु को रखते हैं और कहाँ पर उसका प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब का नेचर क्या होगा, वो सारा चीज़ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला बात है कि किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनाने के लिए कम से कम दो किरणों की ज़रूरत होती है। मैंने अभी तक जितना वीडियो बनाया सब में ये बात कहा है, कम से कम दो किरण, मैक्सिमम जितना हो सके। ठीक है, अब देखिए पहला, अब इससे रिलेटेड कुछ नियम हैं जो याद रखेंगे हम लोग। पहला नियम क्या है कि दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली जो किरण होती है, ठीक है, अगर दर्पण उत्तल हो तो वह फोकस से आती हुई प्रतीत होगी और यदि दर्पण अवतल हो तो वह फोकस से गुजरेगी। ठीक है, कहाँ से? फोकस से गुजरेगी। ये पॉइंट याद रखिएगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर पिक बना के आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए कि यह आपका एक उत्तल दर्पण है, सॉरी अवतल दर्पण, और ये क्या है, एक उत्तल दर्पण है। मान लीजिए इधर से रंगा हुआ है और इसका इधर से रंगा हुआ है। तो क्या कहा कि दर्पण मुख्य अक्ष के समांतर, तो आपका मुख्य अक्ष कौन सा ये है, तो मुख्य अक्ष के समांतर अगर आएगा, ठीक है, तो दर्पण से परावर्तन के बाद ऐसे गुजरेगा, कहाँ से? फोकस से। और यदि दर्पण उत्तल है तो मान लीजिए light ऐसे आएगा तो रिफ्लेक्ट होकर के ऐसे चला जाएगा। तो देखिए ये कहाँ से आता हुआ प्रतीत होगा, यहाँ से आता हुआ प्रतीत होगा फोकस से। तो यदि दर्पण उत्तल है, ठीक है, तो फोकस से आता हुआ प्रतीत होगा कब? जब प्रकाश की किरण प्रधान अक्ष के समानांतर जाएगा। ठीक है, और फोकस की ओर आएगा यानी फोकस से होकर के गुजरेगा कब? जब दर्पण अवतल हो और प्रकाश की किरण प्रधान अक्ष के समानांतर जा रहा हो। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पर बताया है कि जब क्या है, दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण आती है तो दर्पण अगर उत्तल हो तो फोकस से आती हुई प्रतीत होगी और यदि दर्पण अवतल हो तो फोकस से गुजरेगी। ये पॉइंट याद रखिएगा, जितने भी किरण आरेख हम लोग पढ़ेंगे उसमें काम आएगा।
दूसरा है आपका दर्पण के फोकस की दिशा में आपतित किरण परावर्तन के बाद प्रधान अक्ष के समानांतर गुजरेगी। देखिए बात वही है, बात क्या है, वही है। अब मान लीजिए ऐसे आया तो ऐसे जाएगा, ठीक है, तो ये तो एंगल आपका तो सेम ही बन रहा है ना यहाँ पर। अगर मान लीजिए ऐसे आया तो फोकस से गुजरा, और अगर फोकस की दिशा में आपतित करेंगे तो क्या समानांतर नहीं जाएगी, क्या जाएगी कि नहीं जाएगी? सिंपल सी बात है, जाएगी ही जाएगी। याद रखिएगा दर्पण क्या है, दर्पण के फोकस की दिशा में आपतित किरण परावर्तन के बाद कहाँ कहाँ से गुजरेगी, प्रधान अक्ष के समानांतर गुजरेगी, याद रखिएगा। चलिए तीसरा पॉइंट है आपका, वक्रता केंद्र की दिशा में आपतित किरण दर्पण से परावर्तन के बाद वापस अपने पथ पर लौट जाएगी। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि ये आपका एक मिरर है, ठीक है, ये क्या है, एक मिरर है, ये आपका प्रधान अक्ष, ये ऐसे light गई, ऐसे आई फोकस से, और ये आपका वक्रता केंद्र है। तो वक्रता केंद्र यहाँ से अगर हम ऐसे करेंगे तो ये एक लंब बनता है, तो वक्रता केंद्र की ओर अगर प्रकाश किरण ऐसे आपतित होती है ऐसे, ठीक है, तो ये तो लंब बनता है ना, तो लंब जब ये बनेगा तो ये आप क्या हो जाएगा, वापस आ जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, वापस आ जाएगा अपने पथ पर, कुछ इस तरीके से। जैसे कि मान लीजिए कि ये वक्रता केंद्र है, तो जैसे ही ऐसे जाएगा, ठीक है, तो रिटर्न आ जाएगा, क्योंकि ये वक्रता केंद्र यहाँ पर क्या बनाता है, लंब यानी 90 डिग्री का एंगल बनाता है, इसीलिए। चलिए अब है ध्रुव की दिशा में आपतित किरण जितना एंगल बनाते हुए आपतित होगी उतना ही एंगल बनाते हुए परावर्तित हो जाएगी। ठीक है, तो ये जो नियम है याद रखिएगा, ताकि आपको जितने भी किरण आरेख पढ़ने हैं, चाहे उत्तल दर्पण से बने या अवतल दर्पण से बने, उसमें ये पॉइंट देखने को मिलेंगे। ठीक है, एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं, इम्पोर्टेंट है। देखिए जब मान लीजिए ये आपका मिरर है, ये आपका प्रधान अक्ष, अगर प्रधान अक्ष के समानांतर जाएगा तो कहाँ से गुजरेगा, फोकस से गुजरेगा, पहला पॉइंट। ठीक है, प्रधान अक्ष से समानांतर आएगा तो फोकस से गुजरेगा। दूसरा पॉइंट देखते हैं, अगर फोकस की दिशा में आपतित होगा, ठीक है, तो प्रधान अक्ष के समानांतर जाएगा। ये दो पॉइंट हो गए। तीसरा पॉइंट देखते हैं। तीसरा पॉइंट क्या है कि देखिए अगर ये फोकस है, ये आपका क्या है, वक्रता केंद्र है, ठीक है, तो ये अगर आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है, और इस पर अगर हम नॉर्मल डाल दें अभिलंब, ठीक है, तो यहाँ पर वक्रता केंद्र, तो अभिलंब यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बनाता है दर्पण के पास, ठीक है, तो अगर ऐसे प्रकाश की किरण जाएगी, ठीक है, तो लंब के कारण क्या होगा, वो अपने पथ को रिट्रेस कर लेगा, पुनः अपने पथ पर वापस आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर तो लंब पड़ रहा है, इसीलिए क्या होता है कि ये अपने पथ पर वापस लौट आता है। तो पॉइंट क्या आया, पॉइंट ये आया कि वक्रता केंद्र की दिशा में आपतित किरण दर्पण से परावर्तन के बाद अपने पथ पर वापस लौट जाएगी। चलिए अगला पॉइंट क्या था कि ये आपका पोल है, ये क्या है, क्या है, पोल है। तो ध्रुव की ओर आपतित प्रकाश किरण जितना एंगल बनाते हुए आपतित होगी उतना ही एंगल बनाते क्या हो जाएगी, परावर्तित हो जाएगी। तो ये रूल है, याद रखिएगा, चार रूल हैं। आप आगे किरण आरेख पढ़ेंगे तो उसमें आपको सारा अप्लाई करना होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।